Hello students, welcome to Shubhra Ranjan IAS classes. हम लोग पीसीएस में पेपर फाइव और सिक्स स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसके अंतर्गत जो राज्य व्यवस्था का प्रश्न है उत्तर प्रदेश गवर्नेंस से रिलेटेड, वो टॉपिक मैं लूंगा। और पिछला पेपर आपने देखा होगा जिसमें बहुत सारे बच्चों की ये शिकायत रही थी कि उन्होंने अच्छा नंबर उसमें गेन नहीं किया। तो आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है, 4 जुलाई से shubhra ranjan ias के मार्गनिर्देशन में यहाँ Aliganj के अंदर हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं और आप सभी का स्वागत है। आप आएं और डिफरेंस को फील करें। मेरा नाम अमर सिंह है, मैं आपको भारतीय संविधान और राज व्यवस्था पढ़ाऊंगा, जिसमें उत्तर प्रदेश की राज व्यवस्था और उसकी जो राजनीति है उस पर प्रश्न पूछा जाएगा। यहाँ पर एक बात मैं आपको क्लियर करना चाहता हूँ कि इस पेपर में नंबर ना आने का कारण क्या रहा। जो पेपर टू है उसमें भी जो राज व्यवस्था का प्रश्न है वो उत्तर प्रदेश की जो राज व्यवस्था है लगभग लगभग सेम है, लेकिन अंतर क्या है? अंतर यह है कि जब आप भारतीय संविधान और राज व्यवस्था पेपर टू के अंतर्गत पढ़ते हैं तो आपको भारतीय संविधान और राज व्यवस्था के जनरल कैरेक्टर के ऊपर पढ़ाई करनी होती है। लेकिन जब आप पेपर फाइव और पेपर सिक्स के अंतर्गत उत्तर प्रदेश के बारे में पढ़ते हैं तो आप देखेंगे वहां पर जो टॉपिक्स आपको मिलेंगे वहां भी आपको राज्यपाल लिखा हुआ मिलेगा, मुख्यमंत्री लिखा हुआ मिलेगा, मंत्रिपरिषद लिखी हुई मिलेगी। लेकिन आपको यह डिफरेंस समझना है कि आपका जो आंसर होगा वो आंसर मुख्य परीक्षा में राज्यपाल का जो जनरल कैरेक्टर होता है पेपर टू के अंतर्गत उसे न रखते हुए उत्तर प्रदेश के संदर्भ में उसको व्याख्या करनी है। अर्थात उत्तर प्रदेश में जो राज्यपाल हुए हैं, उत्तर प्रदेश में राज्यपालों के द्वारा जो निर्णय लिए गए हैं, उत्तर प्रदेश की सरकार और मुख्यमंत्री के द्वारा जो कार्य हुए हैं, उत्तर प्रदेश में एक दिन की भी सरकारें बनी हुई हैं, राज्यपाल के द्वारा अपने विवेकाधिकार शक्तियों का जो प्रयोग किया गया है, इन सारे मुद्दों को उत्तर प्रदेश के रूप में कॉन्सेंट्रेट करना है। अब आपका एक सवाल हो सकता है कि सर हमें तो ये पता है, लेकिन सबसे बड़ी बात यहां पर आपको ये समझनी है कि भारतीय संविधान और राज व्यवस्था और उत्तर प्रदेश की राज व्यवस्था में हमें डिफरेंस कैसे क्रिएट करना है। उसी डिफरेंस को क्रिएट करने के लिए मैं आप सभी का स्वागत कर रहा हूं shubhra ranjan ias में। shubhra ranjan ias जो कि दिल्ली की एक बहुत ही महत्वपूर्ण संस्थान है, कोचिंग संस्थान है, जिसके अंतर्गत आप अपने विषय को ठीक ढंग से पढ़ सकते हैं, उसको क्लियर कर सकते हैं। इसमें हम फ्री ऑफ कॉस्ट आपको क्लास के बाद मेंटरशिप भी देने वाले हैं। अर्थात जब हमारा एक टॉपिक खत्म होगा उसके बाद हम आपको क्लास के आधे घंटे का एक मेंटरशिप भी देंगे, जिसमें आपको बताएंगे कि आपको कैसे पढ़ाई करनी है, कैसे उत्तर प्रदेश पीसीएस मेंस के लिए आपको लिखना है। वादे तो बहुत लोग करते हैं, लेकिन चूंकि हमारा जो स्लोगन है वो स्लोगन ही है, हमारा परिणाम बोलता है। स्टूडेंट्स हमारे हमेशा सबसे आगे रहे हैं। तो shubhra ranjan ias में आप आइए और कम से कम हमें पांच दिन का समय दे दीजिए। उन पांच दिन के समय में आप खुद ये निर्धारित कर लेंगे कि shubhra ranjan ias किस तरीके से बाकी संस्थानों से अलग है। अपनी चीज को तो सभी अच्छा बताते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है, जब हम कहीं आते हैं और उस चीज को फील करते हैं, यस हमने कुछ ऐसा सीखा है, कुछ ऐसा पढ़ा है, कुछ ऐसा जाना है जो ओरिएंटेड है, जो हमारे एग्जाम के लिए जरूरी है। हम बिना मतलब के आ, क्लास को ना बढ़ाते हुए सिर्फ परीक्षा उपयोगी जो तथ्य है, जो प्रमाण है, उनको रखते हुए अगर हम क्लास को आगे लेते हैं तो जाहिर सी बात है कि एक अलग ही डिफरेंस आपको समझ में आएगा। किसी भी परीक्षा में सफलता और असफलता की जो एक बारीक पैमाना है वो ये है कि आप क्या नहीं पढ़ना है ये बहुत अच्छे से जानते हैं, और जो पढ़ना है उसे बहुत बेहतर ढंग से अपने सोच और बोल के अनुसार में रख पाते हैं, और आप जितना सोच पाते हैं उतना ही लिख पाते हैं। अगर आप इस मंत्र को आधार बना लेंगे तो कोई भी आपको परीक्षा में सफल होने से नहीं रोक सकता है। तो एक बार पुनः आपका स्वागत है। 4 जुलाई को सुबह 8 बजे यूपी पीसीएस की मुख्य परीक्षा के लिए पेपर 5 और पेपर 6 के लिए हम लोग जो है एक नया कोर्स लॉन्च कर रहे हैं, जिसके अंतर्गत भारतीय संविधान और राज्य व्यवस्था से आपकी क्लासेस शुरू होंगी। और इस क्लास को करने से आपको जो फायदे होने हैं वो आपको खुद क्लास में समझ में आ जाएगा। 5 डेमो हमारा फ्री है, आप आइए और इस अवसर को आप लाभ में परिवर्तित कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। आपका shubhra ranjan ias में स्वागत है।